नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Kheti Bari Kisan center में और मैं सोनू मीणा हाजिर हूं आपके सामने लेकर एक और नई वीडियो। किसान साथियों, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि प्रोट्रे में पपीते की नर्सरी किस प्रकार तैयार करें। किसान साथियों, अगर हम प्रोट्रे में किसी भी प्रकार की नर्सरी तैयार करते हैं तो हमें चाहिए कुछ साधन। इसमें महत्वपूर्ण है कोकोपीट। इसके लिए हमें कोकोपीट ऐसी लेनी चाहिए कि अगर हम उसका लड्डू बनाएं तो वो लड्डू लड्डू बिखरे नहीं और जब उसको हम हाथ से हल्का हल्का बिखेरे तो वो बिल्कुल तरह बिखर भी जाए और मुट्ठी के अंदर किसी प्रकार का पानी ना निकले। ये मैं बात कर रहा हूँ इसके अंदर नमी की, तो इसके अंदर 15 से 20 परसेंट नमी होनी चाहिए। अगर ज्यादा नमी होगी तो हमारे पौधों को फंगस लग सकती है। तो किसान साथियों, इसके बाद हमें चाहिए वर्मी कंपोस्ट। तो दोस्तों, मैं बात बता देता हूं आपको कि वर्मी कंपोस्ट की मात्रा कितनी होनी चाहिए और कोकोपीट की मात्रा कितनी होनी चाहिए। तो वर्मी कंपोस्ट की मात्रा की मैं बात करूं तो ये मैंने अब ली है चार केजी और जो कोकोपीट का जो सूखा पाउडर था वो लिया था मैंने तीन केजी। मैंने कोकोपीट का पाउडर को अच्छी तरह 20 से 25 घंटे के लिए भिगो दिया और उसको अच्छी तरह वॉश किया दो तीन बार, ताकि उसके अंदर जो नमक की मात्रा है वो बाहर निकल जाए। मैंने इस मिश्रण को कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट को एक साथ डालकर अच्छी तरह मिला मिला लिया है। आपको भी इसी प्रकार मिलाना है। उसके बाद आपको इसके ऊपर डालना है, आपको इसके ऊपर डालना है कुलाइट। ये मैंने कुलाइट 500 ग्राम लिया है। पहले मैं फटाफट आपको बता देता हूँ, वर्मी कंपोस्ट हमने लिया था सूखा पाउडर, सॉरी कोकोपीट हमने सूखा पाउडर लिया था तीन केजी, वर्मी कंपोस्ट लिया था चार केजी और अब मैं इसके ऊपर डाल रहा हूँ वर्मी कुलाइट। वर्मी कुलाइट भी मैंने मार्केट से ही परचेज किया है, जिसकी मात्रा है 500 ग्राम। और इसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर कुलाइट, सॉरी कुलाइट हमने पहले डाल दिया है, अब इसके अंदर हम डालेंगे परलाइट। ये परलाइट है, इसकी भी मात्रा 500 ग्राम है। आपको इस मिश्रण को अच्छी तरह अपने कुलाइट और कुलाइट और परलाइट, वर्मी कंपोस्ट और कोकोपीट इनको अच्छी तरह मिला लेना है। और मिलाने के साथ साथ ही आपको फंगस के बच, से बचाव के लिए आपको जो साधन डालना है, मैंने यहाँ फंगस से बचाव के लिए नीम केक डाला है। जो नीम की खाद होती है उसका प्रयोग किया है ताकि हमारे पौधों को किसी प्रकार की फंगस ना लगे नर्सरी के समय। सारा मिश्रण हमारा कंप्लीट करना है। कंप्लीट करने के बाद अच्छी तरह मिला लेना है। मिलाने के बाद हमें जब हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो मिलाने का, उसके बाद हमें हमारी सीडलिंग ट्रे भरनी है। ध्यान रखिए, सीडलिंग ट्रे जब भी हम भरे तो उनको अच्छी तरह भर ले। अब मैं बताता हूं कि इसकी कितनी सीडलिंग ट्रे भरेंगे। अगर हमारी 104 के खांचे की सीडलिंग ट्रे है तो ये सीडलिंग ट्रे 20 से 21 भरेंगी। वहीं अगर हमारी अट्ठानवे होल की सीडलिंग ट्रे है तो ये 22 से 25 भरेंगी। वहीं अगर हमारे पास बड़े होल वाली सीडलिंग ट्रे है जिसकी 50 खांचे की जो होती है वो हमारी ट्रे 15 से 17 ट्रे भरेंगे। अच्छी तरह हमें सीडलिंग ट्रे को भर लेना है। उसके बाद हमें हमारे बीज को, जो आपका बीज है उस बीज को अगर वो पहले से उपचारित हो तो ठीक है, नहीं आप उसको उपचारित कर सकते हैं। मैं ये मार्केट से एक पपीता लेकर आया था और मैंने उसको हल्दी से उपचारित किया है। मैंने किसी प्रकार का बाहरी फंगिसाइड का यहाँ प्रयोग नहीं किया। मैं मात्र इसको हल्दी से मैंने प, प, इसको उपचारित किया और एक घंटे के लिए रख दिया। उसके बाद मैं इसकी सीडलिंग जो हमारी ट्रे है उसमें एक एक करके इसको डाल रहा हूँ। आप भी एक एक करके अपनी सीडलिंग ट्रे में पपीता की जो बीज है वो डालें। ध्यान रखें कि जो आप पपीता का बीज डाल रहे हैं उसको ज्यादा गहरा ना डालें। किसान साथियों, इसकी हम एक और वीडियो लेके आएंगे जब हमारा जर्मिनेशन कंप्लीट होगा। तो किसान साथियों, मैं बात करूं जर्मिनेशन की तो आम तौर पर ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये मार्च सत्रह तारीख की है। तो ये मान के चले कि लगभग हमारा जो अप्रैल एक दो तारीख तक हमारा बीज अंकुरित हो जाएगा। तब मैं आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आऊंगा। तो चैनल पे नए साथी हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जो पपीते की नर्सरी से करना चाहते हैं और नर्सरी करने के इच्छुक है तो इस चैनल पर लगातार वो बने रहे ताकि मैं उनको अच्छी जानकारी दे, देता रहूं। किसान साथियों, खेती में नवाचार करना किसान के लिए महत्वपूर्ण है, तो हम नवाचार के लिए बार बार वीडियो लेकर आते रहते हैं। साथियों, जैसा कि आपका सारा बीज डालने की प्रक्रिया कंप्लीट हो जाए उसके बाद आपको हल्की हल्की सिंचाई करनी है, जैसा कि आपको वीडियो के अंदर दिखाई दे रहा है। ज्यादा सिंचाई ना करें। अगर आप ज्यादा सिंचाई करेंगे तो पौधों के अंदर जो हमारी सीडलिंग ट्रे है उसमें जो बीज डला उसमें फंगस लगेगी और फंगस लगते ही आपका बीज वहीं से अंकुरित नहीं होगा और बीज खत्म हो जाएगा। इसलिए आपको हल्की हल्की ये प्रोसेस है ये कंप्लीट करनी है। और जैसे ही आपकी ये सारी तैयारी कंप्लीट हो जाए तो आप इसको ऐसी जगह रखें जहां सूरज की रोशनी बिल्कुल कम आती हो और आप की सूरज की रोशनी बिल्कुल कम आती हो और आप इसको ऐसी चीज से कवर कर दें ताकि इसके अंदर बाहर से कोई हवा भी ना जाए। तो मैं यहाँ मल्चिंग पेपर का प्रयोग कर रहा हूँ। मैंने एक दूसरे के ऊपर सारी ट्रे जचा रखी है, रख रखी है और उसको बाद उसको उनको मल्चिंग पेपर ऐसे कवर कर रहा हूँ ताकि इसके अंदर किसी प्रकार की हवा ना जाए और बाहर से कोई रोशनी ना जाए, क्योंकि हमारा बीज है वो जमीन की हिट से ही अंकुरित होता है, आपको पता ही है। तो ये जब भी अंकुरित होगा तो हम इसको आपके लिए एक और नई वीडियो और लेके आएंगे। ध्यान रखें कि ये बीज को तब तक ना उगाड़ें, कम से कम आपको 10 से 12 दिन तक इसको इसी प्रकार रख दे, रखे रहना है। आप 10 से 12 दिन कंप्लीट हो उसके बाद एक बार निकाल लेना। तो धन्यवाद किसान साथियों।